दोस्तों, एक बात याद रखिएगा, हर स्टूडेंट अपने जीवन में जब वो किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी करता है तो उसको बहुत स्ट्रगल करता है। जो ऑनेस्टली तैयारी करते हैं वैसे स्टूडेंट बहुत स्ट्रगल करते हैं। उस वक्त अगर देखा जाए तो उन स्टूडेंट को कई सारे आलोचनाओं का सामना करना पड़ता है। लोग घमंडी कहते हैं, पागल कहते हैं। लेकिन याद रखिएगा दोस्तों, ये जो शब्द है आलोचना, घमंडी, पागल, ये जब आपके होने लगे, यानी आपका आलोचना जब होने लगे, आपको लोग घमंडी कहने लगे, आपको लोग पागल कहने लगे, याद रखिएगा यानी आप अब सफल होने जा रहे हैं, ठीक है। ये एक तरह से दिशा सूचक शब्द होते हैं, ठीक है। ऐसे शब्द जब लोग आपके बारे में आलोचना करने लगे तो आप मान लीजिएगा कि आप औरों से बहुत आगे निकल चुके हैं।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि झारखंड कर्मचारी चयन आयोग, ठीक है, इसमें जो संयुक्त स्नातक स्तरीय प्रतियोगिता परीक्षा जो कि वर्ष इक्कीस आठ दो हज़ार सोलह को आयोजित किया गया था, इसमें जो झारखंड सामान्य ज्ञान यानी jharkhand gk के जो प्रश्न पूछा गया था, इसके बारे में इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि यानी वर्ष 2016 में jharkhand gk से किस प्रकार के प्रश्न पूछा गया था। इन प्रश्नों को आपके सामने दिखाने का मतलब बेसिकली यही है दोस्तों कि इन प्रश्नों को देखकर आप अपना खुद का एनालाइज कर सकते हैं, यानी jharkhand gk से किस टाइप के प्रश्न पूछ सक, पूछा जा सकता है और आप अपनी तैयारी को उस तरह से सुदृढ़ कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम लोग देखने वाले हैं कि झारखंड सामान्य ज्ञान के जो प्रश्न पूछा गया था वर्ष 2016 के एग्जाम में किस टाइप के थे और कितने कठिन थे या कितने आसान थे, तमाम चीजों के भी देखने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं। देखिए दोस्तों, प्रश्न जो पूछा गया था इसमें देख सकते हैं 121 नंबर जो क्वेश्चन था, आसान क्वेश्चन था कि Tata iron and steel company के संस्थापक कौन है। क्लियर है? तो इसमें दिया है दोराबजी टाटा, फिर दिया है जमशेद जी टाटा, फिर दिया है रतन टाटा और दिया है आर डी टाटा। ठीक है, तो इसका सही आंसर क्या होगा यही पूछा गया है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, जमशेद जी टाटा। ठीक है, Tata iron and steel company जो स्थापना कितना में किया गया था, 1907 में इसका स्थापना किया गया था। हालांकि इसके 4 वर्ष बाद यानी 1911 में इसका प्रोडक्शन शुरू होता है। ठीक है, तो ये इसका राइट आंसर क्या होगा, बी। अब आते हैं 122 नंबर क्वेश्चन। इसमें कहा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन, कौन सा स्टेटमेंट बिरसा मुंडा के संबंध में गलत है। गलत को चुनना है दोस्तों। देखिए इन चीजों में ध्यान रखना है कि गलत पूछा गया यानी गलत को आपको चुनना है। इसमें ऑप्शन दिया है कि बिरसा मुंडा ने सोनेत संथाल समाज की स्थापना की, फिर दिया है उन्होंने वन एवं भूमि पर आदिवासी प्रकृति अधिकार के लिए लड़ाई लड़ी, ये सही बात है। ठीक है, फिर वे ब्रिटिश अधिकारियों द्वारा पकड़े गए और जेल में उनकी मृत्यु हो गई, ये भी सही है। चौथा नंबर जो है दोस्तों उसमें दिया है कि उन्होंने जमींदारी और साहूकारों द्वारा मूल निवासियों के शोषण के खिलाफ प्रारंभिक बगावत में से सबसे महत्वपूर्ण बगावत का नेतृत्व किया। यानी अगर देखा जाए दोस्तों तो बी भी आपका सही है बिरसा मुंडा के संबंध में, सी भी सही है और डी भी सही है। यानी गलत कौन सा है, ए, बिरसा मुंडा ने सोनेत संथाल समाज की स्थापना की थी, ये गलत है।
चलिए अब आते हैं 123वां नंबर। देखिए 123 नंबर प्रश्न प्रश्न जो है दोस्तों कि झारखंड में सीएसआर लागू करना मुश्किल है, निम्न में से कौन सी उन समस्याओं में से एक नहीं है। देखिए थोड़ा करंट रिलेवेंट प्रश्न था, वर्ष 2000 जो 16 में प्रश्न पूछा गया था उनका। तो इसमें जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा आपका आंसर सी, यानी कृषि भूमि की प्रचुर मात्रा में उपलब्धता, ठीक है, जिस वजह से क्या होगा, निम्न में से कौन सा समस्याओं में से एक नहीं है, नहीं है पूछा गया है, देखिए नहीं है, तो कृषि भूमि की प्रचुर मात्रा में उपलब्धता ये कारण एक नहीं है, तो जो राइट आंसर आपका क्या होगा, राइट आंसर यही होगा। सीएसआर को लागू करना मुश्किल है इनमें। अब आते हैं 124 नंबर क्वेश्चन पर। देखिए हमारी धरोहर योजना का उद्देश्य क्या है। देखिए इसमें स्कीम से भी, भी प्रश्न पूछा जा सकता है, इसीलिए आप स्कीम को भी ध्यान में रखेंगे। हमारी धरोहर योजना का उद्देश्य की बात किया गया है, तो क्या होगा हमारी धरोहर योजना का, इसमें राइट आंसर जो होगा दोस्तों बी, यानी भारतीय संस्कृति की समग्र अवधारणा के तहत भारत के अल्पसंख्यक समुदाय की समृद्ध विरासत को संरक्षित करना। क्लियर है। अब आते हैं अगला प्रश्न। देखिए दोस्तों 125 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस जिले में, देखिए किस डिस्ट्रिक्ट में पूछा गया है, तांबा अयस्क, ठीक है, कॉपर का समृद्ध भंडार है, ठीक है। ऑप्शन दिया है पूर्वी सिंहभूम, पलामू, हजारीबाग और रांची। तो आपका सही आंसर क्या होगा, पूर्वी सिंहभूम। याद रखिएगा पूर्वी सिंहभूम में क्या है ना, तांबा का बहुत मात्रा में अयस्क का समृद्ध भंडार है पूर्वी सिंहभूम में, ठीक है। अब आते हैं 126 नंबर। देखिए फुलडुंगरी, ये प्रश्न पूछा गया था और इसमें लगभग लोग नहीं कर पाया था दोस्तों। वर्ष 2016 का ये प्रश्न जो था 126 नंबर प्रश्न है, यानी फुलडुंगरी वाला, इसमें ज्यादातर लोग नहीं कर पाए थे। निम्नलिखित में से किस शहर के निकट स्थित है फुलडुंगरी, ठीक है, तो ये इसका राइट आंसर होगा, ये घाटशिला के निकट स्थित है, ठीक है, याद रखिएगा फुलडुंगरी घाटशिला के निकट स्थित है। 127 नंबर, मयूराक्षी नदी का उद्गम स्थल, देखिए उद्भव लिखा है, उद्गम स्थल कहाँ स्थित है, ठीक है, तो मयूराक्षी नदी कहाँ से निकलती है, त्रिकुट पहाड़ी। आपका राइट आंसर क्या होगा, ए। अब आते हैं अगला प्रश्न 128 नंबर क्वेश्चन दोस्तों, इसमें पूछा गया है कि राज्य में पत्तों के प्लेटों को बढ़ावा देने के लिए निम्न में से किस सामग्री से बनी प्लेटों की बिक्री को झारखंड सरकार ने प्रतिबंधित किया है। यानी जो पत्ता का प्लेट बनता है तो कौन सा प्लेट है मार्केट में अवेलेबल जिसको झारखंड सरकार के द्वारा प्रतिबंध किया गया है। तो प्लास्टिक का तो है नहीं, कागज का है नहीं, स्टायरोफॉर्म फॉर्म का है नहीं, थर्मोकोल वाला जो आता है इसको प्रतिबंधित किया है। हालांकि धड़ल्ले से बिक रहा है अभी, देख ही रहे होंगे, ठीक है, थर्मोकोल वाला। अब आते हैं एक सौ उनतीस नंबर प्रश्न पर, बिरसा के नेतृत्व में शुरू उलगुलान का क्या मतलब है? उलगुलान का मतलब इसमें दिया है काश्तकारी अधिनियम, अनुयायी, विद्रोह और वन। तो राइट आंसर क्या होगा? एक सौ उनतीस का, एक सौ उनतीस का होगा विद्रोह। उलगुलान का मतलब क्या होता है? विद्रोह। विद्रोह को ही उलगुलान कहा जाता है। अब आते हैं 130 नंबर क्वेश्चंस। देखिए 130 नंबर जो प्रश्न है दोस्तों, इस बहुत आसान क्वेश्चन है। Indian school of mines ISM, जिसको अभी फिलहाल अगर देखा जाए तो आईआईटी का दर्जा इनको मिल चुका है, कहाँ स्थित है? तो इंडियन स्कूल ऑफ माइंस कहाँ है? धनबाद में है। क्लियर है? Indian school of mines Dhanbad. अब आते हैं 131 नंबर कि कौन सा शहर भारत में माइका राजधानी, ठीक है, अबरक राजधानी के रूप में जाना जाता है। देखिए आसान आसान भी कुछ प्रश्न है दोस्तों। तो अबरक राजधानी के नाम से कौन जाना जाता है? कोडरमा। देखिए ये थोड़ा मतलब वन लाइनर क्वेश्चन है, ये सब आसानी से बन जाता है। कोडरमा है राइट आंसर। अब आते हैं 132 नंबर। देखिए 132 नंबर क्वेश्चन थोड़ा पढ़ के आपको समझने की भी जरूरत है इस प्रश्न में। निम्न में से कौन सा एक तिलका मांझी के संदर्भ में गलत है पूछा गया है। देखिए इसमें दिया है कि तिलका मांझी ने, ठीक है, तिलका मांझी ने 1780 से 85 में आदिवासी विद्रोह का नेतृत्व किया और ब्रिटिश सेना प्रमुख को घायल करने में कामयाब हुए। ठीक है, तो गलत चुनना है दोस्तों। देखिए यहाँ पे जो पूछा गया है वो आपको गलत चुनना है, तो गलत इसमें क्या होगा? फिर देखिए दूसरा दूसरा नंबर जो पूछा है कि तिलका मांझी को भागलपुर की मृत्यु के लिए फांसी पर लटका दिया गया था, ये भी बात सही है। तिलका मांझी ने रामगढ़ की पहाड़ियों में गुरिल्ला युद्ध का नेतृत्व किया था, ये गलत है दोस्तों। ठीक है, तो राइट आंसर यहाँ पे सी ही होगा, ये गलत है। ठीक है, क्योंकि उन्नीस सौ इक्यानवे में भागलपुर विश्वविद्यालय में तिलका मांझी, ये भी सही है। अब आते हैं अगला प्रश्न 133 नंबर, निम्न में से कौन सा एक धनुर्धर झारखंड से नहीं है? देखिए ये है स्पोर्ट्स से रिलेटेड प्रश्न पूछा गया है। ठीक है, 133 नंबर। देखिए झारखंड से रिलेटेड नहीं है। दीपिका कुमारी कहाँ से है? झारखंड की है। रीना कुमारी ये भी झारखंड के रहने वाली है। आशा रानी होरो झारखंड की है। सीमा वर्मा, ये है गलत उत्तर दोस्तों। ठीक है, सीमा वर्मा झारखंड के रहने वाली नहीं है। अब आते हैं अगला प्रश्न। देखिए इसमें कहा गया है कि मुंडारी लोक कथाएं पुस्तक किसने लिखी है? मुंडारी लोक कथाएं पुस्तक किसने लिखी है? ठीक है, तो इसमें दिया है ऑप्शन की भगवती प्रसाद सिन्हा, नलिन वर्मा, जगदीश त्रिगुनियात और विनोद कुमार। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? देखिए किसने लिखा है, तो ये लिखा जो है दोस्तों वो है जगदीश त्रिगुनियात, याद रखिएगा। जगदीश त्रिगुनियात ने कौन सा किताब लिखा है? मुंडारी लोक कथा। क्लियर है। अब आते हैं 135 नंबर प्रश्न पे। वो इकलौता भारतीय खिलाड़ी कौन सा है जिनका नाम 2015 में जारी की गई फोर्ब्स पत्रिका में विश्व के 100 सबसे ज्यादा वेतनमान, तो ये सबको पता है दोस्तों। देखिए इसमें विराट कोहली का नाम दिया है, 2015 का बात है, महेंद्र सिंह धोनी है, सचिन तेंदुलकर है और वीरेंद्र सहवाग। तो राइट आंसर कौन होगा? वीरेंद्र महेंद्र सिंह धोनी। ठीक है, B Mahendra Singh Dhoni, M S Dhoni. ठीक है, अब आएंगे अगला प्रश्न दोस्तों, 136 नंबर प्रश्न कि बिरसा मुंडा को किस नाम से जाने जाते थे। देखिए ये बहुत आ-, आसान प्रश्न है, हर कोई जानता है दोस्तों कि बिरसा मुंडा को किस नाम से जाना जाता था। देखिए भूपिता, धरती आबा के नाम से जाना जाता था। क्लियर है, राइट आंसर क्या होगा, बी होगा। अब आते हैं अगला प्रश्न पर। देखिए 137 नंबर प्रश्न दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन सा मुख्यमंत्री लाडली योजना के संदर्भ में गलत है। देखिए गलत चुनना है, मुख्यमंत्री लाडली योजना का जो ये है आप उसमें पढ़ेंगे तो उसमें गलत कौन सा है। तो देखिए इसमें दिया है कि लाभार्थी परिवार को केवल 2 बच्चे होना चाहिए। फिर दिया है कि, अ, लड़की को 18 वर्ष से होने से पहले विवाह नहीं करना चाहिए। देखिए ये सही है, ये भी सही है। और तीसरा जो है स्कूल में पास होकर निकलने तक उसे पढ़ाई में विराम नहीं लेना चाहिए, ये भी सही है। तो गलत चुनने पर आएगा तो गलत यही हो सकता है अब, यानी राइट आंसर आपका डी हो जाएगा। योजना में संपूर्णता पर लड़की के 22 वर्ष उम्र, ये गलत है दोस्तों, यानी डी आपका राइट आंसर होगा। 138 नंबर क्वेश्चन देखिए दोस्तों, 138 नंबर जो है कि श्री समेत शिखर जी, देखिए ये सब किसी को पता है, हर कोई पता है, में वह कौन से रूप में भारत में जाना जाता है। तो इसको श्री समेत शिखर किसमें नाम जाता है, पारसनाथ पहाड़ी के नाम से जाना जाता है। क्लियर है। अब आते हैं अगला प्रश्न। देखिए दोस्तों अगला प्रश्न जो है 139 कि वसंत पंचमी का त्योहार किस मौसम के आगमन का अग्रदूत है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा। देखिए वसंत पंचमी जो होता है, जो मनाया जाता है, ठीक है, ये वसंत के आने का ही अग्रदूत है। राइट आंसर डी होगा। बसंत, बरसात तो होगा नहीं, गर्मी तो होगा नहीं, सर्दी होगा नहीं, क्योंकि जस्ट गर्मी से पहले जो होता है वो होता है वसंत, सर्दी को पार करने के बाद ही वसंत आता है, बरसात तो ये है। राइट आंसर आपका ये होगा। अब देखिए 140 नंबर, जादूगोड़ा यूरेनियम खदान झारखंड में निम्न में से किस जिले में स्थित है। देखिए दोस्तों 140 नंबर जो क्वेश्चन है ये भी ज्यादातर लोग जानते हैं, यूरेनियम खदान झारखंड में कहाँ पे है, पूर्वी सिंहभूम में। ठीक है, राइट आंसर क्या होगा, सी होगा, पूर्वी सिंहभूम। 141 नंबर प्रश्न, झारखंड के प्रसिद्ध छठ पूजा, देखिए छठ पूजा के बारे में कहा गया है कि किस देवता की आराधना करने के लिए की जाती है। देखिए ये भी ज्यादातर लोग बता देंगे, छठ जो पूजा होता है वो बेसिकली सूर्य भगवान की पूजा होती है, ये सूर्य, यानी राइट आंसर ए होगा। अब आते हैं 142 नंबर क्वेश्चन, देखिए कि झारखंड की पहली राज्य भाषा कौन सी है। देखिए ये बताइए, अभी भाषा को लेकर एक तरह देखा जाए तो विवाद भी चल रहा है, ठीक है। तो झारखंड की पहली जो राज्य भाषा है वो क्या है, हिंदी है, ठीक है, तो हिंदी होगा आपका राइट आंसर बी। अब आते हैं एक सौ नंबर क्वेश्चन कि रांची म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन यानी आरएमसी ने किस बैंक के मदद से आयोजित करने के लिए ऑनलाइन भुगतान प्रणाली का उद्घाटन किया। देखिए दोस्तों ये जो है आपका ये करंट रिलेटेड प्रश्न है एक सौ नंबर, और इसका राइट आंसर होगा एक्सिस बैंक, एक्सिस बैंक के साथ करार किया था, ठीक है। अब आते हैं एक सौ नंबर प्रश्न पर। एक सौ नंबर जो प्रश्न है दोस्तों ये भी एक तरह से कहा जा सकता है करंट रिलेटेड प्रश्न है कि फरवरी एक 2016 में स्थित के अनुसार झारखंड के खेल एवं युवा मामलों में मंत्री कौन है? यानी उस टाइम कौन थे? 144 2016 में, वर्ष 2016 का ये करंट रिलेटेड प्रश्न है। और उस टाइम कौन थे? अमर कुमार बावरी जो थे वो खेल मंत्री थे, ठीक है। हालांकि इन्होंने कुछ काम नहीं किया था खेल में रहते हुए। अब आते हैं 145वां नंबर प्रश्न पर दोस्तों। 145वां नंबर क्वेश्चन के निम्न में से कौन सा झारखंड के पहले गैर आदिवासी, देखिए गैर आदिवासी पूछ-, पूछा गया है, मुख्यमंत्री के संदर्भ में गलत है, सही नहीं, गलत आपको चुनना है, ठीक है। तो कौन सा गलत है? 145वां नंबर, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर होगा डी दोस्तों, यानी वे सिर्फ 3 बार विधानसभा के सदस्य रह चुके हैं। कौन थे? रघुवर दास जी थे, आप सभी को पता है। अब आते हैं 146 नंबर कि निम्न में से कौन खेरवार विद्रोह, ठीक है, देखिए खेरवार विद्रोह के नेताओं में से एक है, ठीक है। तो 146 जो है दोस्तों खेरवार विद्रोह के नेताओं में से एक कौन थे? देखिए विष्णु मानकी नहीं थे, दुखना मानकी ये भी नहीं थे, बुकना सिंह ये भी नहीं थे, भागीरथ थे। क्लियर है, खेरवार विद्रोह के नेताओं में से एक थे भागीरथ, राइट आंसर बी, ठीक है। अब आते हैं अगला प्रश्न एक सौ सैंतालीसवां नंबर प्रश्न दोस्तों कि पुस्तक मारंग घोड़ा नीलकंठ हुआ, मरंग घोड़ा नीलकंठ हुआ के लेखक कौन है? 147, तो इनके लेखक कौन है? महुआ मांझी, ठीक है, जो अभी सक्रिय, हालांकि विधायक तो नहीं है, जीत नहीं पाए, लेकिन बहुत ही एक्टिव है अपने राजनीतिक करियर में, बहुत ही एक्टिव रहते हैं अभी महुआ मांझी जी। अब आते हैं 148 नंबर प्रश्न पर कि निम्न में से किस सेवा को AWCC के प्रदत्त नहीं किया जाता है? 148, ठीक है, तो इसमें होगा जिला स्तरीय खेल प्रतियोगिता जो होता है उसको इसमें प्रदत्त नहीं किया जाता है, यानी सी राइट आंसर होगा सी, जिला स्तरीय खेल प्रतियोगिता। अब आते हैं अगला प्रश्न दोस्तों 149। इसमें दोस्तों अगर देखा जाए तो इसमें पूछा गया कि भारत में राज्यों के गठन के संबंध में झारखंड का स्थान क्या है। देखिए हर किसी को पता है दोस्तों कि झारखंड जब राज्य बना था ये 28वां राज्य के रूप में आया था। भारत के नक्शे में 28वां राज्य के रूप में कौन आया था? झारखंड, ठीक है। अब आते हैं डेढ़ सौ नंबर प्रश्न, संगीत के इन प्रकार में से कौन सा फागुन के महीने में गाया जाता है? ठीक है, देखिए यहाँ पे पूछा गया फागुन महीने में कौन सा गाया जाता है, तो राइट आंसर फागुन में क्या गाया जाता है? फगुआ गाया जाता है। क्लियर है, तो राइट आंसर आपका डी होगा। तो दोस्तों ये रहा कि झारखंड सचिवालय यानी JSSC CGL में जो आपका 2016 में जो प्रश्न पूछा गया था jharkhand gk के, उन्हीं के बारे में बताएं दोस्तों। और आगे जो वीडियो लाएंगे दोस्तों उसमें वर्ष 2012 में जो प्रश्न पूछा गया है उनके बारे में भी चर्चा करेंगे। तो दोस्तों ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों में इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।